नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg। दोस्तों, सावन का महीना है और तेल का टोटका आप पूरे सावन में किसी भी दिन कर सकते हैं, खासकर जब सोमवार हो तब तो और ही अच्छा है, क्योंकि सिर्फ सो सावन के महीने में अगर आप शनि देव की पूजा करते हैं तो पूरे साल आप नहीं भी करते हैं तो उससे काम चल जाता है, क्योंकि शनि देव सावन के महीने में पूजा करने से बहुत प्रसन्न होते हैं। आपको करना क्या है, एक कटोरी में सरसों का तेल लेकर आप सिरहाने रखकर सो जाएं और सुबह उठकर उसमें अपना छाया देखें और फिर किसी शनि मंदिर में या पीपल के पेड़ के नीचे या फिर किसी गरीब को दान कर दें। ऐसा करने से शनिदेव की कृपा बरबस ही आप पर बनी रहेगी। दोस्तों, आज के दिन आप पीपल के वृक्ष के नीचे कम से कम एक सरसों तेल का दिया जरूर जलाइए। इससे आपका स्वास्थ्य भी उत्तम होगा और तमाम तरह की सिद्धियां भी आपको अपने आप पूरी हो जाएगी। दोस्तों, आप सावन में शनिवार के दिन सब्जी बनाइएगा आलू बैंगन की सरसों के तेल में और पूड़ियाँ बनाइएगा, फिर कुछ गरीब लोगों में बांट दीजिएगा। ऐसा करने से अगर गंभीर से गंभीर बीमारी भी है तो वो पीछा छोड़ देता है। अगर आपको लगता है दुर्भाग्य आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है तब क्या करेंगे, गेहूं और गुड़ दोनों, गेहूं का मतलब आटा और गुड़ मिलाकर पुआ बनाइए। अब आग के पुष्प सिंदूर और ये जो पुआ है इसको लें। अब आटे की लोई से ही एक बनाना है आपको दिया, इसमें सरसों तेल डालकर दिया जलाएं और फिर शनिवार के दिन किसी चौराहे पर रख दें और कहें, हे मेरे दुर्भाग्य, तुझे यहीं छोड़े जा रहा हूँ, कृपा करके मेरा पीछा ना करना और पीछे मुड़कर मत देखिएगा। आप देखिएगा कुछ ही दिनों में आपके अच्छे दिन धीरे धीरे आने लगेंगे। सरसों के तेल में दो लौंग डालकर अगर आप कभी भी शाम के समय हनुमान जी की आरती करते हैं तो आपके जीवन में आने वाली परेशानियों से भी मुक्ति मिलती है और धन आता रहता है। अगर आप चाहते हैं पारिवारिक जीवन में खुशहाली रहे तो आटा और सरसों का तेल का दान आप किसी भी दिन कर सकते हैं। अगर नया घर चाहते हैं, घर नहीं आप आपसे नहीं ले पा रहे हैं, मंगल दोष है, परेशान कर रहा है, तब क्या करेंगे, समी के पौधे के पास एक लोहे के दिए में तिल का तेल डालकर या फिर सरसों का तेल डालकर आप कच्चे धागे की बातियां बनाना है या फिर रुई की। अब इसमें दो बातियां रखिएगा क्रॉस करती हुई और चारों सिरा को जला दें। ये लगातार 27 दिनों तक करें। आप देखिएगा इतने ही दिनों के अंदर आप अपने घर के अंदर होंगे। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा अचूक टोटका है। अगर आपके व्यापार नहीं चल रहा है तब क्या करेंगे, एक बोतल में सरसों का तेल ले ले, कांच का बोतल में, अब तालाब या नदी के बहते हुए जल में डाल दें। आप देखिएगा आपकी जॉब चकाचक चलने लगेगी। ये थी तेल से जुड़े हुए कुछ उपाय। अगर पसंद आए तो इस सावन में ज़रूर करें। धन्यवाद।